नमस्कार, आप देख रहे हैं Jio news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक Jio news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर Jio news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
देवेंद्र फडणवीस के कराची भारत का हिस्सा होगा वाले बयान पर संजय राउत का पलटवार, कहा पहले पाकिस्तान के कब्जे में जो कश्मीर है वो तो लेकर आइए। जी हां, मुंबई के बांद्रा स्थित कराची स्वीट्स के नाम को लेकर शुरू हुई राजनीति थमने की बजाय बढ़ती ही जा रही है। शिवसेना और बीजेपी के नेता एक दूसरे पर जवाबी हमले कर रहे हैं। दरअसल शिवसेना को जहां नाम से आपत्ति नहीं है तो वहीं बीजेपी अखंड भारत की बात कर रही है। इसी बीच शिवसेना नेता संजय राउत ने देवेंद्र फडणवीस के कराची भारत का हिस्सा एक दिन होगा वाले बयान पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि पहले पाकिस्तान के कब्जे में जो कश्मीर है वो लाइए। महाराष्ट्र के पूर्व सीएम देवेंद्र फडणवीस के बयान कराची भी एक दिन भारत का हिस्सा होगा पर शिवसेना नेता संजय राउत ने कहा कि अगर कराची हिंदुस्तान में आता है तो हम उसका स्वागत करते हैं, लेकिन सबसे पहले जो पाक के कब्जे में कश्मीर है वो लाइए, बाद में हम कराची तक भी पहुंच जाएंगे। बिहार के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद का विपक्ष पर वार, कहा हार को करो स्वीकार। जी हां, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और बिहार के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद का कहना है कि विपक्ष हाल ही में मिले जनादेश को अब तक पचा नहीं पा रहा है। उन्होंने विपक्ष को सलाह देते हुए कहा कि उसे जनादेश स्वीकार कर सकारात्मक सोच के साथ सरकार को सहयोग करना चाहिए। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र में विपक्ष की बड़ी भूमिका है। पहली बार उप मुख्यमंत्री बने तारकिशोर ने आईएएनएस के साथ विशेष बातचीत में कहा कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में जनादेश मिला है। भाजपा और जदयू मिलकर सरकार चलाएंगे और दोनों के घोषणा पत्रों पर अमल किया जाएगा। उन्होंने सीटों के कम और ज़्यादा होने के प्रश्नों को नकारते हुए कहा कि चुनाव में भाजपा और जदयू साथ में गई थी और लोगों ने अपना मत दिया है, इसका असर सरकार पर कोई नहीं पड़ेगा। उन्होंने दावा करते हुए कहा कि राजग की सरकार अब नए तेवर के साथ काम करेगी। इस बार हमें जो बिहार के जनादेश मिला है वो विकास के नाम पर मिला है। हम लोग जो कहते हैं वो करते हैं। एनसीबी डायरेक्टर समीर वानखेड़े पर मुंबई में ड्रग पैडलर ने किया हमला, तीन आरोपियों को कोर्ट ने चौदह दिनों की न्यायिक हिरासत में भेजा। जी हां, बॉलीवुड में ड्रग कनेक्शन की जांच कर रही नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की टीम पर हमले की खबर सामने आ रही है। जानकारी के अनुसार एनसीबी के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े और उनकी पांच सदस्यीय टीम पर ड्रग पैडलर्स द्वारा हमला किया गया है। इस दौरान दो अफसरों को गंभीर चोटें भी लगी हैं। यह हमला उस वक्त किया गया जब एनसीबी की टीम छापा मारने गई हुई थी, जिसकी अगुवाई समीर वानखेड़े खुद कर रहे थे। आपको बता दें कि ड्रग पैडलर्स के साथ कई लोग मौके पर जमा हो गए। उन्होंने एनसीबी टीम पर हमला बोल दिया। मुंबई पुलिस ने पूरी स्थिति को कंट्रोल में करते हुए ड्रग पैडलर्स को गिरफ्तार कर लिया है।
मुंबई पुलिस द्वारा गिरफ्तार आरोपी का नाम कैरी मेडनिस है। इसके साथ ही कोर्ट ने गिरफ्तार किए गए तीनों आरोपियों को चौदह दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। यूपी के ऊर्जा मंत्री श्रीशांत शर्मा का तंज, कहा कांग्रेस के डूबते जहाज की जिन जिन लोगों ने सवारी की है उनका हश्र बहुत बुरा हुआ। जी हां, बिहार विधानसभा चुनाव के साथ ही उपचुनाव में कांग्रेस को मिली हार के बाद पार्टी में बयानबाजी शुरू है। आरजेडी के नेताओं के साथ ही कांग्रेस के नेता भी पार्टी के नेतृत्व पर सवाल उठा रहे हैं। तो वहीं एक दिन पहले कांग्रेस नेता गुलाम नबी आज़ाद ने बिहार विधानसभा चुनाव में पार्टी को मिली हार पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि चुनाव फाइव स्टार होटल में रहकर नहीं लड़ा जाता है, लोगों के बीच में जाने की जरूरत है। गुलाम नबी के इसी बयान को लेकर उत्तर प्रदेश के ऊर्जा मंत्री श्रीशांत शर्मा ने राहुल गांधी पर तंज कसते हुए कांग्रेस को डूबती हुई जहाज कहा। ऊर्जा मंत्री शर्मा ने मीडिया से बातचीत में कहा कि देश की जनता को लगता है कि राहुल गांधी की कांग्रेस इस देश के ऊपर बोझ है। उन्होंने कांग्रेस पार्टी को डूबते जहाज की संज्ञा देते हुए कहा कि कांग्रेस के डूबते जहाज की जिन जिन लोगों ने सवारी की है उनका हश्र बहुत बुरा हुआ। अगले साल अहम राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस की अंदरूनी कलह सामने, संजय निरुपम ने एआईसीसी के नेताओं के खिलाफ खोला मोर्चा। जी हां, विधानसभा चुनाव और उपचुनाव में मिली हार के बाद से कांग्रेस में अंदरूनी कलह का दौर जारी है। कांग्रेस के कई दिग्गज नेताओं ने पार्टी के शीर्ष नेतृत्व पर ही सवाल खड़े कर दिए हैं। कांग्रेस के भीतर जारी घमासान अब पूरी दुनिया के सामने आ चुका है। कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल के बाद गुलाम नबी आज़ाद ने भी आला कमान पर निशाना साधा था। उन्होंने कहा था कि हमारे नेताओं का ब्लॉक से लेकर जिला स्तर पर लोगों के साथ कनेक्शन टूट गया है। कांग्रेस में जारी इस बयानबाजी के बीच अब कांग्रेस के पूर्व सांसद संजय निरुपम भी कूद पड़े हैं। उन्होंने एक के बाद एक ट्वीट करके परिवर्तन की मांग की है। संजय निरुपम ने कहा कि बीजेपी तमिलनाडु और बंगाल में चुनाव लड़ रही है, हमारे वरिष्ठ नेता आपस में लड़ रहे हैं, वह भी सार्वजनिक रूप से। ये वही नेता हैं जो वर्षों से एआईसीसी पर कब्जा जमाए बैठे थे। जब अच्छा हुआ तो भोगे, अब बुरा हुआ तो कोस रहे हैं। बड़े नेताओं के नेतृत्व में घटती आस्था पार्टी को कमजोर कर रही है। कांग्रेस की बेहतरी के लिए संगठनात्मक चुनाव रामबाण उपाय नहीं है। सचमुच ब्लॉक और जिला के स्तर पर संगठन का स्ट्रक्चर बिखर गया है, उसे चुनाव के बिना भी ठीक किया जा सकता है। पार्टी के प्रति लोगों में बढ़ती हुई बेरुखी सबसे ज़्यादा चिंताजनक है, उसे कैसे बदला जाए इस पर जोर देना पड़ेगा।